Hello guys, welcome to another part of web designing course. तो गाइज आज की इस पार्ट में हम लोग सीखने वाले हैं javascript के बारे में। ओके, तो आज की जो क्लास होने वाले हम लोग javascript के बारे में एकदम कंप्लीट से क्लास हम लोग आज करेंगे। ओके, बहुत सारी जानकारी हम लोग को मिलेगी इस क्लास के अंदर। हम लोग यहाँ पे javascript को कैसे यूज़ कराया जाता है, javascript कहाँ यूज़ कराया जाता है, वो सारे चीज़ के बारे में हम लोग आज सीखेंगे। ओके, तो तो फर्स्ट हम लोग बेसिक सा नॉलेज हम लोग को चाहिए javascript के बारे में। अगर कोडिंग करने से पहले हम लोग को बेसिक सी नॉलेज चाहिए, तो इसीलिए हम लोग थोड़ी सी उसकी नॉलेज गेन करते हैं। ओके, तो उससे पहले मैं बता दूं बेसिकली javascript एक्चुअली है क्या। ओके, तो what is JavaScript. तो javascript हम लोग अगर बोले तो बेसिकली javascript ये होता है, यहाँ पे आप नोट कर सकते हो। ओके, मैं यहाँ पे क्वेश्चन टाइप कर रहा हूँ, what is JavaScript. Okay, तो आंसर में मैं ये लिखूंगा javascript. हम लोग को पता है javascript एक लैंग्वेज है, तो कौन सी लैंग्वेज है ये? बेसिकली एक इवेंट बेस्ड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। ओके, तो JavaScript is a JavaScript is a event, okay, event based programming language. Okay okay तो हम लोग हम लोग को क्लियर हो गया कि javascript एक्चुअली है क्या। अभी हम लोग क्या करेंगे, उस javascript एक्चुअली कैसे हम लोग यूज करेंगे। ओके, हाँ, मान लो क्लिक्स, ओके, क्लिक्स वगैरह में हम लोग यूज करेंगे डबल क्लिक्स और right click, left click, mouse click, वो सब कैसे एक्चुअली वर्क करता है उस वो सब चीज़ें javascript के थ्रू हम लोग करेंगे। ओके, तो पहले हम लोग क्या क्या चीज़ हम लोग सीखेंगे। क्लिक, ओके, क्लिक के अंदर हम लोग यहाँ पे सीखेंगे, ओके, डबल क्लिक, ओके, और और एक चीज़ हम लोग सीखेंगे राइट क्लिक। हमारे जो आ, माउस के माउस में हम सीख सकते हैं डबल क्लिक क्या काम करेगा, कैसे काम करता है एक्चुअली। और अगर किसी के ऊपर हम लोग डबल क्लिक करेंगे, ओके, उसके काम उसका काम एक्चुअली क्या है, और ले हम लोग माउस क्लिक उसका काम क्या है। ओके, उसका काम क्या है एक्चुअली। और आपको पता ही होगा, अगर हम लोगों ने जो पिछले कुछ वीडियो में डिस्कस कर रहे थे जो कि है हवर के बारे में। ओके, अगर हम माउस माउस की जो कर्सर को, मतलब माउस को अगर किसी लिंक के ऊपर ले जाते हैं तो उसकी कलर वगैरह जो चेंज हो जाती है उसे बोलते हैं हमें हवर। तो उसके बारे में भी हम लोग सीखेंगे, माउस हवर। ओके, और एक चीज़ हम लोग सीखेंगे माउस आउट। ओके, और एक चीज़ हम सीखेंगे drag and drop, drag and drop के बारे में। Okay, output mouse, okay, drag and drop. और हम लोग सीखेंगे लोडिंग के बारे में, ऑनलोडिंग के बारे में, रिसाइज के बारे में और स्क्रॉल के बारे में, ये सारी चीज़ के बारे में हम लोग सीखेंगे। मान लो हम लोग लोड, आप इसे नोट कर सकते हो, अपनी नोटबुक के अंदर नोट करो आप, और ऑनलोडिंग और उसके बाद रिसाइज। ओके, और हम लोग सीखेंगे स्क्रॉल। इस तरह से बहुत सारी चीज़ के बारे में हम लोग जो डिस्कस करेंगे इस JavaScript की जितने भी वीडियो रहेगी उसके अंदर हम लोग ये डिस्कस करेंगे। हम लोग पूरी तरह से कंप्लीट पैकेज ये होती है आपके लिए, ये सारी की सारी चीज़ हम लोग डिस्कस करेंगे। और भी बहुत सारी चीज़ें उसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे इस टॉपिक के अंदर। ओके, यहाँ पे उससे पहले मैं बता दूं, यहाँ पे और कुछ जानकारी से पहले और एक चीज़ मैं बता दूं आपको। जैसे हम लोग सी एस एस करते हैं, ये रही C S S file. Okay, जैसे सी एस एस फाइल को अगर हम ऐड करते हैं हमारी जो एच टी एम एल के अंदर लिंकिंग करते हैं, तो dot C S S use करके जो भी चीज़ हम लोग लिखना चाहते हैं वो लिख सकते हैं इजीली। और अगर हम लोग JavaScript को ऐड करेंगे तो हम लोग वो क्या करेंगे ना, जे एस फाइल क्रिएट करेंगे। ओके, मैंने यहाँ पे JavaScript dot J S file इस तरह से की है ना। आप लोग सिंपल सा उसे जैसे C S S file create करते हो उसी तरह से सिंपल सा जा, जाके आप JavaScript फाइल क्रिएट कर सकते हो। ओके, और उसके और कुछ जानकारी हम लोग लेते हैं, what you can do. Okay, what you can do, तो क्या कर सकते हैं, web development. Okay, web development, इससे हम लोग वेब डेवलपमेंट कर सकते हैं। ओके, डेस्कटॉप ऐप डेवलपमेंट कर सकते हैं। Okay, desktop app desktop app development कर सकते हैं और मोबाइल ऐप भी हम लोग डेवलपमेंट कर सकते हैं, जो कि बहुत अभी ट्रेंडिंग में चल रही है। ओके, mobile app development. Okay, इस तरह से हम लोग उसकी थ्रू से ये सारी की सारी चीज़ें हम लोग कर सकते हैं इजीली। ओके, और what you need to do J S, what you need to do the J S, ये JavaScript. ओके, तो उसके लिए हम आपको पता ही होगा हम लोग जैसे यूज करते हैं यहाँ पे हमारा हमारा यहाँ पे जो यूज़ करते हैं विजुअल स्टूडियो कोड, और हो गया हमारा नोटपैड प्लस प्लस, ये सब चीज़ें क्या होती है H T M L editor. Okay, H T M L editor हम लोग मान लो जैसे ये हो गया हमारा visual studio, notepad plus plus, और बहुत सारी चीज़ें बहुत सारी होती हैं हम लोग जैसे H T M L editor use करते हैं। और एक चीज़ हमको ज़रूरत पड़ेगी जो कि है वेब ब्राउज़र, जैसे कि हम लोग यूज़ करते हैं क्रोम ब्राउज़र यूज़ करते हैं, ओके, मोजिला फायरफॉक्स यूज़ करते हैं, और जो भी चीज़ें हम लोग यूज़ करते हैं। ओके, ये रह गया उसकी वेब ब्राउज़र। और यहाँ पे मैं आपको लिख के रख देता हूँ, आप उसे नोट कर लीजिएगा ज़रा। यहाँ पे what what you need to do J S, H T M L editor, H T M L editor like ये हमारा विजुअल स्टूडियो, विजुअल स्टूडियो हो गया, सी सी प्लस प्लस मतलब notepad, C notepad plus plus, okay, notepad plus plus. और अगर वेब ब्राउज़र की बात करें, वेब ब्राउज़र की बात करें हमारे पास है जो कि एक क्रोम ब्राउज़र है, मोजिला फायरफॉक्स, इस तरह से आप यूज़ कर सकते हो। और how can you do J S, हम लोग कहाँ पे किस तरह इसे यूज़ कर सकते हैं। ओके, मान लो अगर हमारे पास जीएस जीएस फाइल को जो है ना, okay, how can you do J S मतलब JavaScript फाइल, तो उसके लिए हम लोग उसे बेसिकली हम लोग दो तरह की चीज़ चीज़ों में यूज़ कर सकते हैं, जो कि हमारा जो सी एस एस था हम लोग इनलाइन यूज़ कर सकते थे, इंटरनल और एक्सटर्नल इस तरह से यूज़ कर सकते थे। इसी तरह हम लोग अगर JavaScript को यूज़ करेंगे ना, तो JavaScript को यूज़ करने के लिए हम लोग इनलाइन मेथड भी यूज़ कर सकते हैं और एक्सटर्नल मेथड यूज़ कर सकते हैं JavaScript को यूज़ करने के लिए। ओके, तो हम लोग उसके बारे में अभी सीखेंगे। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो सारे हम मैंने आपको जी दिया है उसकी जो नॉलेज उसके बारे में थोड़ी सी आपको जानकारी दी हुई है, आप उसे नोट कर सकते हो, आप आपकी जो नोटबुक में इसे नोट कर सकते हो। ओके, या आप पॉज करके वीडियो को नोट कर सकते हो। ओके, और अभी हम लोग इसे डिलीट करते हैं। अभी हम लोग वही सेम चीज़ करेंगे, उसकी स्ट्रक्चर बनाएंगे। पहले स्ट्रक्चर बनाने के लिए H T M L, okay, और उसके बाद हेड, हेड के अंदर टाइटल, और टाइटल में हम लोग आज सीखते हैं JavaScript. Okay, R I, हम लोग आज JavaScript के बारे में सीखेंगे। और हेडर के अंदर हम लोग अभी मेंशन करेंगे बॉडी। ये हो गया। अभी देखो हम लोग अभी क्या करेंगे ना, ये तो सारी की सारी चीज़ें हम लोगों ने ऐड करी है, उसकी बेसिक चीज़ें हम लोगों ने अभी ऐड करी है। अभी हम लोग क्या करेंगे, बेसिकली हम लोग इस फाइल को यहाँ पे लिंक करेंगे। ओके, लिंक करने के लिए वही सेम चीज़ हम लोग करेंगे जो कि है स्क्रिप्ट। ओके, स्क्रिप्ट, और स्क्रिप्ट के अंदर यहाँ पे हम लोग अभी यूज़ करेंगे S R C, S R C use करेंगे। और यहाँ पे Java JavaScript dot G S S G S file को यहाँ पे ऐड करेंगे। ओके, तो इसके लिए हम लोग JavaScript dot G S file, okay हो गया, इतना ही था हमारा काम। हम उसे सेव करेंगे और अभी उसकी आउटपुट भी देख लेते हैं। ओके, क्या आती है या कुछ नहीं। देखो कुछ भी नहीं आएगा, आपको पता ही होगा। और अभी हम लोग दूसरी चीज़ यहाँ पे ऐड करते हैं। देखो यहाँ पे स्क्रिप्ट, ये जो है ना स्क्रिप्ट, यहाँ पे भी आप यूज कर सकते हो, हेड टैग में, हेडर के अंदर और बॉडी के अंदर आप लोग यूज कर सकते हो। ये दोनों जगह पे आप स्क्रिप्ट यूज कर सकते हो बेस। ओके, तो हम लोग अभी चीज़ें ऐड करेंगे हेडर के अंदर। ओके, हम लोग पहले उसे डिलीट करते हैं। ओके, हम लोग पहले क्या करेंगे, स्क्रिप्ट को ऐड करेंगे। ओके, स्क्रिप्ट, और उसकी उसके अंदर हम लोग अभी यूज करेंगे क्या, आम, पहले document, okay document dot write, हम लोग अभी राइट करेंगे। ओके, तो उसके लिए हम लोग लिखेंगे W R I T E write, okay, bracket start, then colon same, हाँ ये ब्रैकेट स्टार्ट हो गया, और डबल कोट, डबल कोट के अंदर अभी हम लोग जो भी टेक्स्ट लिखना चाहे तो वो लिख सकते हैं। ओके, हम लोग अभी लिखते हैं first class last class of JavaScript. Okay, Java save करा मैंने, अभी उसकी आउटपुट देखते हैं। ये देखो, ये रही उसकी आउटपुट। लोग जो भी चीज़ें यहाँ पे ऐड करी है हेडर के अंदर डॉक्यूमेंट के थ्रू, ओके, स्क्रिप्ट के अंदर हम लोगों ने ये डॉक्यूमेंट को यूज करा और आप लोग डॉक्यूमेंट डॉट राइट हम लोग जो भी चीज़ें लिखना चाहते हैं यहाँ पे मैंने मेंशन करा और बस ओके हो गया। बट उसके बाद आप लोग ये सेमी कॉलन को ऐड करना पड़ेगा। ओके, इसे सेव करा और एक चीज़ हम लोग वही चीज़ एंटर करते हैं, यहाँ पे कॉपी करा मैंने, पेस्ट करा। ओके, बट यहाँ पे लिख देते हैं सेकंड। ओके, सेव करा मैंने। यहाँ पे आप देख सकते हो जो कि उसकी आउटपुट है यहाँ पे first class of Java Java और सेकंड क्लास ऑफ जावा। ये देखो, ये एक ही लाइन पर आ, आ रहा है। अगर हम लोग उसे नीचे अगर ये, ये जो सेकंड लाइन ऑफ जावा को अगर हम लोग नीचे लाएंगे तो उसके लिए भी आप हम लोग वहाँ पे कोडिंग करेंगे। ओके, तो उसके लिए हम लोग सिंपल का सिंपल सा चीज़ ऐड कर सकते हैं जो कि है एक टैग यूज करेंगे जो कि B R tag. Okay, B R tag अगर हम लोग यूज करते हैं ना, अभी उसके आउटपुट आप देख सकते हो ये नीचे आ गया। ओके, अगर हम लोग को इस दोनों लाइन के बीच अगर स्पेस देना चाहते हैं तो भी हम लोग और एक बी आर टैग यूज कर सकते हैं। ओके, ये सिंपल सा चीज़ है। अगर और एक स्पेस हम लोग अगर नीडेड है हम हमें तो हम लोग और एक बी आर यहाँ पे ऐड करेंगे, उसे सेव करेंगे और उसके लाइव आप देख सकते हो, ये देखो। ओके, क्लियर। अभी हम लोग तो ये दोनों दो हो गया। अभी हम लोग यहाँ पे ऐड करते हैं बॉडी के अंदर। ओके, ये हेडर सेक्शन के अंदर ये जो है ना, ये हेड के अंदर जो भी हमने चीज़ ऐड किए हैं वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे हम लोग को वो हमारा ये आउटपुट रह गया। ओके, अभी हम लोग अब बॉडी के अंदर उसे स्टार्ट करेंगे। तो बॉडी के अंदर स्टार्ट करने के लिए वही सेम चीज़ हम लोग कुछ ऐड करते हैं उसके अंदर पहले। ओके, पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे स्क्रिप्ट, वही स्टार्ट करेंगे स्क्रिप्ट, और स्क्रिप्ट के अंदर ये सारी चीज़ आपको लिखना पड़ेगा, ये ध्यान दीजिएगा। ओके, स्क्रिप्ट, और हम लोग अभी ऐड करेंगे document. Okay, document dot write bracket start. Okay, और उसके अंदर हम लोग पहले डबल कोट, और डबल कोट के अंदर आपकी टेस्ट आप लिख सकते हो। ओके, अगर हम मैंने मान लो यहाँ पे ऐड करता हूँ what is your age, okay, ये एक मैं लाइन यहाँ पे ऐड करी हूँ, उसे सेव करा मैंने। अभी उसकी आउटपुट देखते हैं। यहाँ पे वही देखो, यहाँ पे आप what is your age हम लोगों ने बॉडी के अंदर ऐड किया था और यहाँ पे ये आ गया। ओके, तो अगर आप हेडर सेक्शन के अंदर ये स्क्रिप्ट यूज़ करो वो भी काम करेगा, अगर आप बॉडी सेक्शन के अंदर इसे यूज़ करते हो वो भी बेसिकली काम करेगा। ओके, मैं यहाँ पे और एक चीज़ ऐड ऐड करता हूँ एच टू, और एच टू के अंदर मैं थोड़ी सी कुछ ऐड करता हूँ, this is second heading. Okay, यहाँ पे मैंने कुछ ऐड करा, अभी उसकी आउटपुट आप देखो, ये देखो उसकी आउटपुट यहाँ पे जो भी था आपको उसकी डिफरेंस पता चल गया होगा। यहाँ पे ये तो आराम से आ गया। ओके, अगर यहाँ पे देखो ये रह गया उसकी आ, मतलब heading tag, H two tag, और उसके बाद ये बॉडी बॉडी के अंदर जो भी हम लोगों ने ऐड की है वो आ रहा है। ओके, तो इस तरह आपको चीज़ें, ये बेसिक सी चीज़ें आप लोग पहले से सीख जाओ, और उसके बाद जो भी हम लोग प्रोग्रामिंग करेंगे वहीं पे आप लोग को फुल पता चल जाएगा ये चीज़ कैसे काम करता है। ओके, ये रही, और और कुछ हम लोगों ने अभी ऐड करेंगे उसके अंदर और उसके आउटपुट भी लिखेंगे। यहाँ पे देखो, अगर कुछ चीज़ की पहले आप अगर डबल स्लैश ऐड करते हो तो मैंने सेव करा उसे, यहाँ पे मैंने उसके आउटपुट आपको यहाँ पे दिखा दिया। यहाँ पे आप ध्यान से देख सकते हो हम लोगों ने जो भी यहाँ पे ऐड करी है। ओके, ये सेकेंड लाइन को हम लोगों ने यहाँ पे, ये देखो, यहाँ पे ध्यान से देखो, यहाँ पे जो सेकेंड लाइन है ना हम लोग को दिखाई दे रहा है, बट फर्स्ट लाइन में जो भी चीज़ें था फर्स्ट क्लास ऑफ JavaScript यहाँ पे आपको नहीं दिख रहा होगा, क्योंकि हम लोग इसे मतलब डिसेबल कर दिए हैं। ओके, अगर आप किसी भी लाइन को अगर आप लोग डिसेबल करना चाहो, ओके, अगर आइडेंटिफाई करना चाहो तो उसके लिए ये आपके लिए काम बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है ये डबल स्लैश। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हो, अगर हम लोग इसे डबल स्लैश में हटा देते हैं, मैं उसे सेव करा, यहाँ पे आ गया। अगर उसके अंदर हम लोग अगर डबल स्लैश यूज़ करते हैं ना, वही उसे सेव करा मैंने, यहाँ पे देखो। ओके, तो यह एक आप लोगों को पता चल गया होगा। और एक चीज़ यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, स्टार, मैंने सिंपल यहाँ पे स्टार यूज करा, स्लैश स्टार। ओके, देखो मैंने यहाँ पे स्लैश स्टार यूज किया और यहाँ पे जो भी चीज़ें था स्क्रिप्ट के अंदर जो भी चीज़ें था ना वो भी डिजिबल हो गया हो गया। ओके, अब मैंने सेव करा, देखो सारी की सारी चीज़ें डिजिबल हो गया। ओके, अगर हम लोग किसी भी चीज़ को अगर डिजिबल करना चाहें तो कैसे, अगर सिंपल आप डबल स्लैश यूज कर सकते हो, नहीं तो इस तरह से स्टार यूज कर सकते हो, स्लैश स्टार। ओके, अगर बहुत सारे, ये तो छोटी एक मतलब छोटी सी कोडिंग है, अगर बहुत ज़्यादा कोडिंग होगी आप आपके पास हज़ार दो हज़ार लाइन, पाँच हज़ार दस हज़ार की जो लाइन होगी, आप उसको मैनेज करने के लिए, ओके, तो आप लोग इससे आप कर सकते हो वेरी इजीली। ओके, अगर हम लोग ये फास्ट लाइन को शिफ्ट करना हो, डिजिबल करना हो, सो सिंपल हम लोग यहाँ पे इस तरह से ऐड करेंगे। ओके, और यहाँ पे आप देख सकते हो जो भी चीज़ें हुआ, सिंपल से फास्ट ही जो लाइन था वही सिर्फ डिजिबल हुआ, तो सेकेंड लाइन जो है ये आपको डिस्प्ले होता हुआ दिखाई देगा। ओके, तो इस तरह आप चीज़ों को कर सकते हो वेरी इजीली। मैंने आपको कुछ चीज़ें सिखाई हुआ है और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।